अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel Kaneez designer. देखिए दोस्तों, इस वीडियो में आज आप लोग को हम बनाना बताएंगे baby bedsheet design, जो बहुत ही प्यारी, बहुत ही खूबसूरत है। दोस्तों इस डिज़ाइन से आप लोग सिंगल, डबल या बेबी के लिए या पिलो कवर या कुशन कवर कुछ भी बना सकते हैं। बहुत ही अच्छी डिज़ाइन है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बताया गया है, बहुत कुछ समझाया गया है। तो आप लोग भी वीडियो देख करके बना सकते हैं इस डिज़ाइन को, बहुत ही अच्छी है। तो दोस्तों वीडियो देखने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं या हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और आप लोग देख सके हमारी हर नई वीडियो। तो चलिए दोस्तों इसे हम बनाना बताते हैं। तो हमने इसमें लिया है तीन कलर का कपड़ा लिया है, यूज करने वाले हैं। तो हमने लिया है येलो, येलो कलर हमने लिया है और लिया है हमने रेड कलर और लाइट ग्रीन है। तो इन तीन कलर से हम डिज़ाइन को बनाएंगे। तो हमने कितना कपड़ा यूज किया इसमें बेड bedsheet बनाने के लिए, तो आप लोग को बता दें। जो हमारा येलो है, येलो वाला हमने लिया है आधा मीटर, आधा मीटर यूज करने वाले हैं इसमें। और जो हमारा रेड कलर है उसे हमने लिया है ढाई मीटर और हमारा लाइट ग्रीन है उसे भी हमने लिया है आधा मीटर। तो इन कपड़ों से हम bedsheet को बनाएंगे, Beby bedsheet. तो हम आप लोग को इसका नाप बता दें और कितना हमने पीस लिया हो आप लोग को बता दें। तो देख सकते हैं हमने लिया है, ये पीस हमारा है चार इंच का और ये चारों कोना बराबर है और ये भी एक ही पीस है। और ये हमारा साढ़े तीन इंच का है, साढ़े तीन इंच का, और ये भी हमारा है एक ही पीस। तो ये हमने लिया है पट्टी दो इंच की और ये लंबे में है, ऐसे करके हमने कट कर लिया है लंबे में, आपको ऐसे भी ऐसे ले लेना है। और ये भी हमारा है दो इंच का और इसे भी हमने ऐसे लंबे में ले लिया है, लंबे में कट कर लिया। चौड़ाई सिर्फ हम आप लोग को बता दे रहे हैं। तो इतना हम इस पीसेस से हम क्या करेंगे, हम डिज़ाइन की जो है एक ही लीफ बनाएंगे। तो पहले देखिए जो हमारा चार इंच वाला है उसे हम ऐसे लेंगे, जो पीस हमारा चार इंच वाला है, और इसे बीचों बीच से हम कट कर देंगे, ऐसे हमें काट लेना है। तो डिज़ाइन की सिर्फ ये एक ही लीफ बनाएंगे, तो हमने एक एक पीस लिया है इसीलिए, तो आप लोग को आगे सब पता चलेगा कितना कैसे लेना है। तो जो हमारा साढ़े तीन इंच वाला पीस है उसे हम लेंगे और उसके बाद जो हमारी पट्टी है दो इंच की रेड वाला उसे लेंगे और क्या करेंगे, इसके ऊपर ऐसे रखना, आपको ऐसे रखना और हमें सिलाई कर देना है। ऐसे सिलाई करने के बाद जो हमारा कपड़ा निकल रहा है उसे हम ऐसे काट के निकाल देंगे, इसे बराबर काट लेना आपको। तो ऐसे हमें लेना है। और फिर दोबारा से हमारा जो ग्रीन वाला पीस है उसे लेंगे पट्टी और इसे ऐसे रखेंगे। देखिए यहाँ से बराबर से रखना आपको और ऊपर तक सिलाई लाना है, ऐसे आपको सिलते जाना है ऐसे करके। देखिए यहाँ पे हम आ जाएंगे और जो भी हमारा कपड़ा निकल रहा है बाहर उसे हम काट के निकाल देंगे ऐसे, और उसी के बराबर हमें काट लेना है। तो देखिए ऐसे हमने दोनों तरफ से पट्टी को लगा लिया है। फिर दोबारा से हमें लगाना है, इधर से रेड वाला ऐसे रखेंगे और हमें इसे ऐसे सिलाई कर देंगे।
तो दोस्तों आप लोग देख के भी समझ सकते हैं कैसे हम कर रहे हैं, तो आप लोग देखिए और समझिए। तो ऐसे करना है, फिर कपड़े को काट के निकाल देना है। फिर इधर से हमें लगाना है ग्रीन वाला, ऐसे रखना है बराबर से और ऊपर तक हमें सिलाई ले लेना है। जहाँ तक हमारा पीस है वहाँ तक हमें सिलाई लेना है। तो सिलाई आप लोग एक बराबर ही रखें तो ही अच्छी डिज़ाइन बनेगी। और कपड़े को हमें काट के निकाल देना है जितना हमारा एक्स्ट्रा है ऐसे। तो देखिए हमने ऐसे कर बना लिया है, एक पीस हमने इसे ऐसे तैयार कर लिया है। अब हमें क्या करना है आगे आप लोग देखिए। तो देखिए जो हमारा एक कटा वाला पीस है इसे हमें लगाना है, तो हम रख देंगे किनारे। तो पहले हमें इसमें Cutting करना है, तो कैसे, तो देखिए आपको बताते हैं आपको कैसे का क्या करना है। तो हम इसे प्रेस कर देंगे, पहले प्रेस करके आपको इसकी Cutting करना बताएंगे। तो ऐसे आपको तैयार कर लेना है। हमने आप लोग को बता दिया कैसे तैयार करना है। और ऐसे करके हमें इसे पहले प्रेस कर लेना है। प्रेस करने के बाद ही हमें इसे Cutting करना है। तो देखिए हमने इसे प्रेस कर लिया अच्छे से। तो हमने एक पीस आप लोग को बना के दिखाया। इसी तरीके से हमें तीन पीस और बनाना है। और इसे देखिए हमने तीन पीस और बना लिया है और इसे भी प्रेस कर दिया। तो चार पीस हमने ऐसे तैयार कर लिया। तो चार पीस हमारा एक डिज़ाइन में लगेगा, देख सकते हैं चार पीस हमारा है। तो हमने एक पीस आप लोग को बना के दिखाया और, और तीन बनाने के बाद दिखा रहे हैं। तो ऐसे हमने चार पीस तैयार कर लिए हैं। तो हमें इसकी Cutting करना है अभी। तो ऐसे आप लोग को तैयार कर लेना है। तो हम एक पीस निकाल देंगे और इसकी Cutting करना है कैसे देखिए। तो आप लोग को हम बता दें कि इस जिससे हमने इसे पीस लिया था साढ़े तीन इंच का, जो हमारा पीला वाला पीस था। तो यहाँ पर देखिए साढ़े तीन इंच का हमने लिया था। तो हमें क्या करना है, इधर से साढ़े तीन इंच का निशान लगाना है। यहाँ पे देखिए साढ़े तीन इंच पे हम ऐसे निशान लगा देंगे इधर से, और इधर से भी हम साढ़े तीन इंच पे निशान लगा देंगे। फिर ऊपर से ऐसे हम साढ़े तीन इंच पे ऐसे निशान लगा देंगे और इधर से भी हमें ऐसे लगा लेना है। इधर से देखिए हमने ऐसा लगा लिया है। और फिर यहाँ से यहाँ से जो नीचे से ऊपर हमारा निशान है उसे ऐसे मिला करके निशान लगा देना है, ऐसे करके देखिए। और इधर की साइड में भी दोनों तरफ ऐसे हमें निशान लगा लेना है। नीचे ऊपर का जो निशान है ऐसे हमें मिला देना आपस में। उसके बाद इसी हमें Cutting कर लेना है। यहाँ से हम ऊपर तक काट लेंगे अच्छे से। तो एक तरफ हमने काट लिया, फिर दूसरी तरफ भी हमें काट लेना है। तो देखिए हमने एक पीस आप लोग को काट के दिखा दिया। तो अब हमें क्या करना है, जो हमारा कटा वाला पीस था इसे हमें लेना है और इसकी इसके किनारे किनारे जहाँ से हमने Cutting किया वहाँ पे रखना है बराबर से। कोना थोड़ा थोड़ा निकालना है आपको, ऊपर और नीचे ऐसे रखना है और हमें सिलाई कर देना है यहाँ से ये दोनों तरफ। तो पीस को अच्छे से रखना है और हमें सिलाई कर देना है। तो हमने ये चार इंच का पीस लिया था चार कोन में और हमने इसे बीचों बीच से कट कर लिया था, आप लोगों ने देखा। तो एक तरफ से हमने इसे लगा दिया और दूसरी तरफ भी हमें ऐसे लगा लेना है।
तो देखिए इसके साइड में भी हमें ऐसे लगा लेना है। तो दोनों तरफ हमने लगा लिया दोस्तों, ऐसे करके देखिए ऐसे हमें लगा लेना है किनारे किनारे। तो इसी तरीके से हमें जो बाकी का पीस था दोनों तरफ हमने जैसे लगाया, तो जो बाकी का हमारा पीस था इन सभी को हमें काट लेना है। काटने के बाद किनारे किनारे इसके भी पट्टी को मतलब टुकड़े को लगा लेना है कपड़े को, जैसे हमने इसे बताया आप लोग को सेम उसी तरीके से इसे भी तैयार कर लेना है। तो देखिए दोस्तों हमने सभी पीसेस को तैयार कर लिया है। ऐसे देखिए चारों पीसेस को हमने इसे काट के किनारे किनारे से कपड़े लगा दिए हैं। तो देखिए चारों पीसों को हमने तैयार कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इसे इस चारों पीस से हमें एक पीस बनाना है। तो हम पहले क्या करेंगे, दो पीस लेंगे। देखिए ऐसे रखना है आपको और ऐसे रख के ऐसे रखना है, देखिए ऐसे रखना है और हमें ऊपर से नीचे तक सिलाई ले लेना है, ले लेना है। अच्छे से आपको सिलाई ले लेना है फिनिशिंग के साथ। जो सिलाई ऐसा लें कि आप लोग जो डिज़ाइन है इधर उधर ना हो, अच्छे से बैठे। तो पहले हम दो पीस को ऐसे करके आपस में नीचे ऊपर रख के सिलाई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने ऐसे सिल लिया है और जो दूसरा वाला पीस है, दो पीस बचा हुआ है, उसे भी लेंगे इसी तरीके से और रखेंगे और हम सिलाई कर देंगे। यहाँ से हम सिल लेंगे। तो इस तरीके से हमने इसे भी ज्वाइंट कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हमने सिल लिया दोनों पीसों को, तब दोनों को हमें आपस में ज्वाइंट करना है। तो देखिए ऐसे हमने जैसे दोनों पीस को एक ही तरीके से तैयार किया है और फिर इस तरीके से घुमा देंगे और यहाँ पे रखेंगे ऐसे और यहाँ पे हम सिलाई ले लेंगे यहाँ से नीचे तक। यहाँ पर ज्वाइंट जो हमारी है ज्वाइंट में मिला करके अच्छे से हमें दोनों पीस को आपस में ज्वाइंट कर लेना है। तो दोस्तों आराम आराम से आप लोग सी लें। तो दोस्तों हमने आप लोग को सिर्फ एक ही डिज़ाइन की एक लीफ बताया बनाने के लिए कि हमने जितना पीस लिया था उसमें आप लोग को ऐसे ही करके पूरा जोड़ लेना है कि कितना पीस आपको लेना है। तो आप लोग उसी हिसाब से पीसेस को कट कर लें। तो दोस्तों हमने ऐसे करके ज्वाइंट कर दिया है। तो हमारी जो डिज़ाइन है वो बन गई है। हमने देखिए एक डिज़ाइन बना लिया है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं बहुत अच्छे से हमने इसे बना लिया है। तो आप लोग को समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसे बनाना बताया है आप लोग को। तो आप लोग वीडियो को देख के अच्छे से बना सकते हैं। इस तरीके से हमने एक पीस तैयार कर लिया है। तो हमें क्या करना है, अभी हमें और भी पीस तैयार करना है। तो हमने एक आप लोग को बना के दिखा दिया, तो आप लोग देख सकते हैं अच्छे से कि कैसे हमने इसे तैयार किया एक पीस। और इसी तरीके से हमें जो बेबी बेडशीट है उसी में हमें चार पीस लगाना है। तो ऐसा करके जैसे हमने इसे तैयार किया, आपको ऐसे चार पीस तैयार कर लेना है पूरा।
जैसे हमने आप लोग को दिखाया बारी बारी से, वैसे करके आप लोग को चार पीस और तैयार करना है, तीन पीस मतलब एक पीस हमारा तैयार है। तो चलिए हम आप लोग को दिखाते हैं। तो देखिए एक पीस हमने आप लोग को तैयार करके दिखाया था, तीन पीस हमने और तैयार किया और चार पीस से ही हमें बेडशीट को बनाना है, बेबी बेडशीट। तो देखिए हमने एक, यहाँ पे दो और तीन, यहाँ पे चार, चार पीस हमने लिया है। चार पीस से हम बेबी बेडशीट को तैयार करेंगे। अगर आप लोग चाहें तो और भी पीस ले सकते हैं और छोटा बड़ा भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो चलिए इसे हम ज्वाइंट करना बताते हैं। तो ज्वाइंट करने के लिए हमें पट्टी लगाना होगा, तो हमने पट्टी को कट कर लिया है, तो देख सकते हैं। तो हम चलिए आप लोग को हम बता दे रहे हैं कि कैसे हमने पट्टियों को लिया है, कैसे कट किया है, इसका नाप आप लोग को हम बता दे रहे हैं। तो देखिए जो हमारी लंबी वाली पट्टी है उसे हमने लिया है सवा बारह इंच का, सवा बारह इंच, और इधर से हमने लिया है चौड़ाई साढ़े तीन इंच का। तो पट्टी को कैसे लेना है आपको, कितना लंबा, तो पहले जो हमारा पीस है ज्वाइंट वाला उसे लेना है और यहाँ से हमें इसे नापना है ऊपर से नीचे तक, जहाँ तक हमारा इसका नाप आएगा। तो देखिए हमारा सवा बारह इंच आ रहा है, तो इतना लंबा हमें पट्टी को लेना है लंबाई में। तो हमने इसे लिया है चार पीस, चार पीस हमने लिया है। और जो हमारा टुकड़ा है ये, इसे हमने लेना लिया है साढ़े तीन इंच का, ये चारों कोना बराबर है। तो इसे हमने लिया है सिर्फ एक ही पीस, एक पीस हम यूज करने वाले हैं इसमें। तो पहले हमें क्या करना है, देखिए पहले इसमें हम ज्वाइंट करेंगे पट्टियों को। पहले हम एक पट्टी लेंगे और ऐसे रखेंगे पीस के ऊपर से और इसे हमें अच्छे से ज्वाइंट कर लेंगे, ऊपर से नीचे तक इसे हमें ज्वाइंट कर लेना है। तो ऐसे हमने इसे जोड़ दिया है और एक साइड के एक साइड से हमने जोड़ दिया। अब इसके किनारे एक पट पीस को और लगाना है डिज़ाइन वाला। तो देखिए ऐसे हम रखेंगे और इसे जोड़ देना है यहाँ से ऊपर से नीचे तक इसे हमें ज्वाइंट कर लेना है। तो ऐसे हम पकड़ेंगे और इसे भी सिल लेंगे। तो सिलाई जो है हमें ऊपर से नीचे तक ले लेना है अच्छे से, जो हमारी जो सिलाई है अच्छे से हो जाए, पट्टी को ज्वाइंट कर लेना है। तो देखिए दोस्तों हमने दोनों पीस को आपस में जोड़ लिया है। ऐसे आप लोग को समझ में आया होगा कैसे हमने ज्वाइंट किया। तो इस तरीके से हमने पट्टी लगा करके दोनों पीस को ज्वाइंट कर लिया है। तो इसी तरीके से जो हमारा बचा हुआ पीस है, जो दो हमने पीस और है एक्स्ट्रा, तो इस इसे भी हमें ज्वाइंट कर लेना उसी तरीके से जैसे हमने आप लोग को ज्वाइंट करके दिखाया। तो ऐसे पट्टी को रखेंगे और अच्छे से इसे सिलाई कर देंगे।
तो देखिए इसे भी हमने सिल लिया है, ज्वाइंट कर लिया है। तो हमने एक पीस में ज्वाइंट कर लिया, दो पीस, तो इन दोनों को एक में ज्वाइंट करना है। तो इस तरीके से हमने देखिए ज्वाइंट कर लिया है, दो पीस हमने ऐसे ज्वाइंट कर लिया है। तो इसे हमें आपस में जोड़ना है। तो अब हमें क्या करना है, तो जो हमारा बचा हुआ दो पट्टी है उसे लेंगे और हमारा जो टुकड़ा है उसे लेंगे। तो ऐसे रखना है टुकड़े को और इसे ज्वाइंट कर लेना है। और जो एक पट्टी और हमारा है उस उसे लेंगे और ऐसे हम ज्वाइंट कर देंगे। तो इसे हमने जोड़ लिया ऐसे करके। अब हमें क्या करना है, इसे आगे देखिए आप लोग। तो हमारा ज्वाइंट वाला जो पीस है उसे लेंगे और इसके ऊपर हम पट्टी को रखेंगे। यहाँ पर देखिए ऐसे रखना आपको और ऊपर से नीचे तक हमें सिलाई लेना है और यहाँ पर ज्वाइंट जो है ज्वाइंट मिला करके नीचे तक हमें आ जाना है। तो ऊपर से हम नीचे तक अच्छे से सिलाई को लगा लेंगे। आपको आराम आराम से सिलाई को लगा लेना है और ज्वाइंट को ज्वाइंट में ध्यान देते हुए सिलाई लेना है और अच्छी तभी दिखेगी डिज़ाइन। जब ज्वाइंट ज्वाइंट में मिली होती है तो ही अच्छी लगती है। तो आप लोग आराम आराम से अच्छे से और पट्टी को रख के आराम आराम से सिलाई करें नीचे तक। तो एक तरफ हमने ऐसे लगा लिया है, पट्टी को ज्वाइंट कर लिया, देख सकते हैं आप लोग। इस तरीके से हमने ऊपर से नीचे तक ज्वाइंट कर लिया है। तो जो हमारा दूसरा वाला पीस है तो उसको भी हम इसमें ज्वाइंट करेंगे इधर की साइड से। तो ऐसे रखेंगे, देखिए यहाँ पे रखेंगे और यहाँ से हम सिलाई लेकर के नीचे तक आ जाएंगे और अच्छे से इसे हम ज्वाइंट कर देंगे। तो देखिए दोस्तों हमने पट्टियों को लगा लिया है और इसे हमने ज्वाइंट कर लिया है अच्छे से। देखिए हमारी जुड़ चुकी है। जो भी पीसेस थे आपस में हमने सभी को ज्वाइंट कर लिया है। तो ऐसे आप लोग जोड़ सकते हैं आप लोग। तो देख सकते हैं इधर से हमने अच्छे से सभी तरफ से हमने जोड़ लिया है। अब हमें इसे क्या करना है, अब हम क्या करेंगे, इसके किनारे किनारे हम पट्टी लगाएंगे। ऐसे करके किनारे किनारे पट्टी लगाएंगे। तो कैसे पट्टी को लेना है वो आप लोग को हम बता दें, कितना चौड़ा लेना है पट्टी को हमें। तो देखिए हमने पट्टी को पहले कट कर लिया है। तो हम आप लोग को इसका नाप बता दे रहे हैं। तो हमें तीन मतलब तीन पट्टी लगाना है। तो तीनों का हम आप लोग को नाप बता दे रहे हैं कैसे लगाना है आपको।
तो चलिए इसे दिखाते हैं आपको। तो देखिए यहाँ पे हमने लिया है ढाई इंच का, जो हमारा रेड वाला है, जो ग्रीन वाला है उसे भी हमने लिया है ढाई इंच का, और रेड वाला हमने लिया है साढ़े तीन इंच का। तो पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा पतला वाला पीस है उसे सिर्फ लंबाई में, मतलब नीचे ऊपर की साइड में लगाना है, नीचे ऊपर, और दोनों को हम लगा लेंगे नीचे ऊपर में। और जो हमारा चौड़ा वाला पीस है उसे हम लगाएंगे चारों तरफ, मतलब चारों तरफ हमें लगा लेना है। और जो पतली वाली है सिर्फ हमें ऊपर नीचे की साइड में लगाना है। तो हम क्या करेंगे, पट्टी को लगा लेंगे अच्छे से। तो दोस्तों जो पट्टी है हम लगा लेंगे, उसके बाद आप लोग को दिखाएंगे कि कैसे हमने लगाया है। तो चलिए आप लोग को हम लगा के दिखा दे रहे हैं, लगाने के बाद कैसी हमारी लग रही है। तो देख सकते हैं आप लोग हमने कैसे लगाया है। तो इस तरीके से देखिए हमने जो पतली वाली पट्टी है दोनों हमने ऊपर साइड में लगाया है, पहले रेड वाला ग्रीन और उसके बाद रेड। तो दो हमने पतली वाली पट्टी नीचे ऊपर लगाया है और चौड़ी वाली चारों तरफ लगा लिया है। तो चलिए इसे हम प्रेस कर दे रहे हैं। आप लोग को प्रेस करने के बाद बेड पे दिखा दे रहे हैं कि कैसी जो हमारी बेबी बेडशीट है वो बन के तैयार हुई है। तो देख सकते हैं आप लोग दोस्तों, बहुत ही अच्छी तैयार हुई है हमारी बेबी बेडशीट, बहुत ही खूबसूरत लग रही है, बहुत ही प्यारी लग रही है बनने के बाद। इसे हमने प्रेस कर लिया है। तो देख सकते हैं आप लोग कैसे हमने पट्टियों को लगाया है। तो इस तरीके से पहले रेड वाला लगाया हमने, ग्रीन और उसके बाद रेड। तो जो हमारी पतली वाली पट्टी है उसे हमने नीचे ऊपर लगाया है और जो चौड़ी वाली है वो चारों तरफ लगा लिया है इस तरीके से। तो आप लोग को दिख रहा होगा जो पट्टी हमारी कैसे लगी है, तो आप लोग भी लगा सकते हैं ऐसे करके। तो बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारी बन के तैयार हुई है हमारी भी बेडशीट। कलर भी बहुत ही खूबसूरत लग रही है। तो आप लोग अपने पसंद से कोई भी कलर ले सकते हैं और नाप जो है आप लोग छोटा बड़ा भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। और सिंगल में, डबल में बेबी के लिए कुशन कवर, pillow cover, इस डिज़ाइन से कुछ भी बना सकते हैं आप लोग। तो दोस्तों अगर आप लोग भी हमसे बनवाना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप लोग हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं और हम आप लोग के लिए बना देंगे। तो हमारा एक फर्स्ट चैनल भी है जिसका नाम है KF Silai centre, उसका भी लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप लोग वहाँ से जाके हमारे फर्स्ट वाले चैनल पे जा सकते हैं, वहाँ भी आप लोग को बहुत बहुत अच्छी अच्छी डिज़ाइन मिल जाएंगे। सिंगल डबल बेबी का के लिए सब कुछ बहुत सी bedsheet design डले हुए हैं, आप लोग जाके देख सकते हैं हमारे चैनल पे। तो दोस्तों आप लोग हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसका भी लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों कैसी लगी हमारी वीडियो आप लोग को नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ, तब तक रखें हमें दुआ में याद, अपना और अपनों का रखें खूब ज़्यादा ख्याल। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, बाय।